दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सीटेट का जो आपका 27 दिसंबर को पेपर हुआ है उसके बारे में, क्योंकि उसका जो एग्जाम का पैटर्न है वो थोड़ा सा डिफरेंट आ रहा है। एग्जाम का पैटर्न पहली शिफ्ट्स में जो आपके एग्जाम हुए हैं उनसे कुछ हटके इस बार आपके क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे अभी तक आपका एग्जाम का पैटर्न आ रहा था उससे कुछ चेंजेस हुए हैं और ये सभी देखेंगे हम कि क्या-क्या इसमें चेंजेस हुए हैं और किस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है और आपको किसी भी टॉपिक पर अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगी उस पर वीडियो बनाने की। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे और पैटर्न में क्या बदलाव आया। आपका जो cdp का, हिंदी का, इंग्लिश का, संस्कृत का, इन सभी का जो पैटर्न है वो सेम ही आ रहा है, लेकिन जो बदलाव आया है वो आया है आपके पर्यावरण अध्ययन यानी कि ईवीएस के पैटर्न में। अभी तक आपके शिफ्ट्स में जितने भी एग्जाम हुए हैं सभी में जो ईवीएस के क्वेश्चंस पूछे जा रहे थे वो डायरेक्ट थर्ड टू फिफ्थ क्लास की एनसीईआरटी से पूछे जा रहे थे, लेकिन इस बार जो 27 दिसंबर की शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ है वे थर्ड टू फिफ्थ एनसीईआरटी से न पूछकर थोड़े से क्वेश्चन उन्होंने अलग से पूछ लिए, तो इस वजह से ये पेपर बच्चों को डिफिकल्ट लग रहा है। पेपर का जो लेवल था वो मैं बिल्कुल इजी नहीं कहूंगी, पेपर का लेवल था मॉडरेट, मॉडरेट आपका पेपर आया था। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है। ये आपका थर्ड से लेकर अगर मैं फिफ्थ क्लास तक की एनसीईआरटी की बात करूं, ये आपका किसी भी ईवीएस की एनसीईआरटी के किसी भी चैप्टर में नहीं दिया हुआ। तो ये आपके सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास की ज्योग्राफी की बुक से ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो इस एक बार इसको देख लेते हैं, क्या पता आगे की शिफ्ट में आपसे इस तरह क्वेश्चन बन जाएगी कि इनमें से कौन से राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती, क्योंकि पहले भी जो मैं आपको क्वेश्चन बताए हैं उसके रिलेटेड जो दूसरी चीजें मैंने आपको बताई है उनसे क्वेश्चन अगली शिफ्ट में रिपीट हुए हैं, तो इसलिए आपको बहुत जरूरी है ये देखना। भारत के किन किन राज्यों से कर्क रेखा होकर गुजरती है? भारत के आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिमी बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये आठ राज्य हैं, इनसे होकर कर्क रेखा गुजरती है। अब आप इनको याद कैसे रखेंगे, उसके लिए भी मैंने एक ट्रिक बनाई है याद रखने के लिए। आपको याद रखना है राम मित्र गुप छाछ। बस ये आपको दो तीन बार आप ये याद रख कर लीजिए, राम मित्र गुप छाछ, राम मित्र गुप छाछ। इससे आपको याद हो जाएगा कि भारत के कौन-कौन से राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है।
रा से राजस्थान से, रा, राम में रा से राजस्थान और मैं से मध्य प्रदेश, मित्र में मी से मिजोरम और त्र से त्रिपुरा, गुप में गु से गुजरात और प से पश्चिमी बंगाल, छाछ से जो छा छाछ है इसमें छा से झा, सॉरी छाछ नहीं, झा से झारखंड और छ से छत्तीसगढ़। तो ये ट्रिक है राम मित्र गुप छाछ झाछ। इससे आपको ध्यान रखना है कि इन इन राज्यों से होकर, भारत के इन इन राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है और ये आठ राज्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका विटामिन ए से। विटामिन्स भी मैं आपको करा चुकी हूँ, यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप विटामिन्स की देख लेना। उसमें मैंने कौन सी विटामिन से कौन सा रोग होता है और विटामिन के जो साइंटिफिक नेम्स है वो भी मैंने कराए हुए हैं और ट्रिक के माध्यम से कराए हुए हैं। तो बहुत इजीली अगर आप एक बार वीडियो देख लोगे तब भी आपको वो सभी याद हो जाएंगे। एक बार थोड़ा सा हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। विटामिन ए की कमी से कौन कौन से हमारे रोग होते हैं, आपको ध्यान रखना है रतौंधी और जीरोपथेल्मिया, ये दोनों आपको याद रखना है। वैसे आपको जो क्वेश्चन बनेगा बेसिकली वो तो आपका रतौंधी से ही पूछा जाएगा, यही ज्यादा पूछा जा रहा है। विटामिन बी वन की कमी से होता है बेरी बेरी। विटामिन बी टू की कमी से त्वचा का फटना और आंखों का लाल होना। जो मैं आपको वीडियो बता रही हूँ उस वीडियो को आप जरूर करना, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, क्योंकि एक बार उसे करने के बाद आप विटामिन से अगर क्वेश्चन आता है साइंटिफिक नेम से या फिर विटामिन की कमी से होने वाले रोग से, आप बिल्कुल नहीं भूलोगे, क्योंकि इतनी मजेदार ट्रिक से मैंने वो कराया हुआ है। विटामिन बी थ्री की कमी से त्वचा पर दाद हो जाते हैं। विटामिन बी फाइव की कमी से होता है मंदबुद्धि होना और बाल सफेद होना। बी सिक्स की कमी से एनीमिया होता है और त्वचा रोग होता है। बी सेवन की कमी से होता है शरीर में लकवा और शरीर में दर्द होना और बालों का गिरना। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है एनीमिया पे और पेचिस रोग। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है। विटामिन डी की कमी से होता है रिकेट्स। रिकेट्स आपको पता होगा कि पैर की हड्डियां मुड़ जाती है, ये ज्यादातर होता है बच्चों में। विटामिन ई की कमी से होता है जनशक्ति, जनन शक्ति का कम होना। और विटामिन के की कमी से होता है रक्त का थक्का न जमना। ये सभी विटामिन से की कमी से होने वाले रोग एक बार आप याद कर लेंगे। ये आपका सीटेट ही नहीं, आगे सीटेट के बाद आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जैसे K V S, D triple S B, super TET, इन सभी में विटामिन की कमी से होने वाले रोगों से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो अभी बेहतर है कि आप अभी सीटेट में याद कर लीजिए, इसका बेनिफिट आपको आगे तक मिलेगा।
एक क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ऑप्शन तो इसमें याद नहीं, लेकिन मैं आपको ये बता देती हूँ कि कौन कौन सी ग्रीन हाउस गैसेस है। तो अगर आपकी शिफ्ट में भी ये क्वेश्चन आगे पूछा जाता है तो आप इसको छोड़कर बिल्कुल नहीं आएंगे। यहाँ एक तो जो ग्रीन हाउस गैस है उनसे ये गैसें जो है तापमान में इनसे वृद्धि हो रही है। तापमान में वृद्धि के लिए मुख्य रूप से जिम्मेदार है ग्रीन हाउस गैसेस, ठीक है। और प्रमुख ग्रीन हाउस गैस कौन कौन सी है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो है कार्बन डाइऑक्साइड CO2, और कौन सी है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, परफ्लोरोकार्बन है और सल्फर हेक्साफ्लोराइड। ये छह आपकी जो इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस है कि आप इनको याद रख लीजिए तो ग्रीन हाउस गैस आप से अगर क्वेश्चन आता है ग्रीन हाउस गैस से तो आप इसे बिल्कुल नहीं छूटेगा। कौन कौन सी है, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydrofluorocarbon, perfluorocarbon, sulphur hexafluoride. ये है छह प्रमुख ग्रीन हाउस गैसेस, ठीक है। क्वेश्चन पूछा गया था निपेथीन से, मैं इसको आपको, मुझे भी याद नहीं कि मैं आपको कितनी बार इसको करा चुकी हूँ। मैंने आपको मैराथन में भी और जो अलग-अलग मैंने सेपरेट क्लासेस ली है, जो पूरी सीरीज की थी हमने वीएस की, उसमें भी कराया था और कई बार मैं आपको इसको प्रैक्टिस सेट में भी करा चुकी हूँ। तो जो शिकारी पौधा है ये नेपेथीन्स, इसको घटपर्णी भी बोलते हैं, ये है शिकारी पौधा। तो आपका ये एनसीईआरटी में ही दिया हुआ है। कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो चूहों, मेंढकों, कीड़े मकोड़ों और छोटे जीवों का शिकार करते हैं। इनमें नेपेथीन सबसे ज्यादा मशहूर है। यह ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। यह आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहाँ कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत के मेघालय राज्य में पाया जाता है। आकार इसका लंबे घड़े जैसा होता है जिसके ऊपर पत्ती का ढक्कन लगा होता है। घड़े में एक खास खुशबू निकलती है जिसकी वजह से कीड़े खींचे चले आते हैं। पौधे के ऊपर पहुंचते ही कीड़े अंदर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते। देखा, ये पौधे भी शिकार करते हैं और वो भी कितनी चतुराई से। तो इसको आपको ध्यान रखना है, निपेथीन्स यानी कि शिकारी पौधा, और कहाँ कहाँ ये पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया और भारत में पाया जाता है ये मेघालय में। इससे भी आपका क्वेश्चन कई शिफ्ट में पूछा जा चुका है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपका एक अलग से क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा ऐसा पक्षी है जो दिल्ली में प्रदूषण के कारण विलुप्त हो गई, उसके लिए दिवस भी मनाया जाता है। तो इस तरह के जो आपके चार से पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं उनकी वजह से क्वेश्चन आपको जो सॉरी ये पेपर है जो आपका वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया। लेकिन मैं अब भी आपको बोलूंगी, आपको एनसीईआरटी के जो नोट्स हैं, यानी कि जो मैंने मैराथन कराया हुआ है वो नहीं छोड़ना, क्योंकि जितने बच्चे आपके सीटेट का एग्जाम देकर आए हैं उनमें से मेरी जिस जिससे भी बात हुई है उन्होंने ये कहा है भले ही जो क्वेश्चन है वो बाहर से पूछे जा रहे हैं, लेकिन दस नौ दस क्वेश्चन तो फिर भी एनसीईआरटी से ही आपके मिल रहे हैं। और मैराथन की वीडियो का बहुत बेनिफिट मिला है, मेरे पास इसके बहुत अच्छे रिव्यू आ रहे हैं, तो आप इसको जरूर मैराथन की वीडियो एक बार देख लीजिए। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और देखने के बाद कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जब आपका एग्जाम होगा कि इसमें से आपको कितने क्वेश्चंस मिले हैं। तो जो ये पक्षी है दिल्ली में प्रदूषण के कारण विलुप्त हो गई है, इसका नाम है गोरैया और इसके लिए गोरैया दिवस मनाया जाता है 20 मार्च को, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया है, हिंदी संविधान, हिंदी को संविधान सभा द्वारा कब स्वीकार किया गया? तो इसे किया गया था 24 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, 24 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। और हिंदी दिवस भी 24 सितंबर को ही मनाया जाता है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। संविधान सभा ने लंबी चर्चा के बाद 24 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया। इसके बाद अनुच्छेद 343 से 351 तक राजभाषा के संबंध में व्याख्या व्यवस्था की गई। तो आपको हिंदी से संबंधित जो ये अनुच्छेद है राजभाषा से संबंधित 343 से 351, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और हिंदी दिवस मैं आपको बता चुकी, हिंदी दिवस मनाया जाता है चौदह सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आया था आपका सूक्ष्म गतिक कौशल से। इसमें जो सूक्ष्म गतिक कौशल है, ये मोटर स्किल्स जो है ये दो तरीके से होती है। एक होते हैं ग्रोस मोटर स्किल्स यानी कि स्थूल गतिक कौशल, और दूसरे होते हैं फाइन मोटर स्किल्स सूक्ष्म गतिक कौशल। क्वेश्चन आपका एग्जैक्ट याद नहीं कि क्वेश्चन क्या पूछा गया था, लेकिन आपका सूक्ष्म गतिक कौशल से क्वेश्चन आया था। तो हम दोनों मोटर स्किल को, फाइन मोटर स्किल को भी और ग्रोस मोटर स्किल को, दोनों को ही पढ़ लेते हैं। क्या पता आगे की जो शिफ्ट है उसमें स्थूल गतिक कौशल से आपका क्वेश्चन पूछा जाए। तो जो ये ग्रोस मोटर स्किल है, जिसे हम स्थूल गतिक कौशल भी बोलते हैं, ये क्या है? ये वे बड़ी गतिविधियां व क्रियाएं हैं जो शिशु अपनी बाजुओं, टांगों, पैरों और पूरे शरीर के जरिए करता है। घुटनों के, जैसे घुटनों के बल चलना, खड़े होकर चलना, दौड़ना, कूदना, ये सब क्या है? ये है gross motor skills. Easy language में अगर मैं बात करूं, ग्रोस मोटर स्किल्स वे होती है जिसमें हमारी बड़ी मसल्स यानी कि बड़ी मांसपेशियों का यूज होता है, जैसे भागना, दौड़ना, ये होती है ग्रोस मोटर स्किल्स। और फाइन मोटर स्किल्स है, ये छोटी छोटी क्रियाएं हैं जब शिशु अपनी उंगलियों और अंगूठों अंगूठे के जरिए कुछ उठाता है या रेत में अपने पैरों की उंगलियां घुमाता है।
तो वह अपनी फाइन मोटर स्किल का इस्तेमाल करता है। मगर यह केवल हाथों और पैरों की उंगलियों के बारे में नहीं है। जब शिशु अपने होंठ और जीभ के जरिए चीजों को चखता है, महसूस करता है, तब भी वह फाइन मोटर स्किल का इस्तेमाल करता है। इसे अगर मैं इजी लैंग्वेज में बात करूं, फाइन मोटर स्किल्स यानी कि सूक्ष्म गतिक कौशल क्या होता है? जब हम किसी चीज को उठाने में अपनी छोटी मसल्स का यूज करते हैं, जैसे फर्श पर, फर्श पर अगर दाल के दाने पड़े हो तो वे हम अपनी अंगुलियों से उठाते हैं, वो होता है फाइन मोटर स्किल। और अगर फर्श पर कोई भारी चीज पड़ी हो, जैसे भारी कोई मूर्ति पड़ी हो, उसका, उसको अगर हमें उठाना है तो हम अपनी पूरे हाथ का, अपनी भुजाओं का इस्तेमाल करेंगे, वो होता है ग्रोस मोटर स्किल्स। ठीक है, अगर अब क्वेश्चन आता है सूक्ष्म गतिक कौशल या स्थूल गतिक कौशल से, तो आपको ये दोनों ध्यान रखने हैं। क्वेश्चन एक वल्लम से पूछा गया था, वल्लम क्या है? केरल के कुछ भागों में बच्चे पानी को पार करने के लिए वल्लम में बैठकर स्कूल तक पहुंचते हैं। वल्लम क्या है? वल्लम है लकड़ी की बनी हुई छोटी नाव, और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? वल्लम का इस्तेमाल किया जाता है केरल में। केरल में क्या होता है, बच्चे नदी को पार करने के लिए एक लकड़ी का नाव का, का इस्तेमाल करते हैं। आप इमेज में देख सकते हैं, कुछ इस तरह की होती है वल्लम, और इसको वल्लम बोला जाता है, जो लकड़ी की छोटी नाव होती है। ठीक है, क्वेश्चन आया था एक प्रगतिशील शिक्षा से। प्रगतिशील शिक्षा यानी कि प्रोग्रेसिव एजुकेशन। अब ये प्रोग्रेसिव एजुकेशन क्या है, मैं आपको जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके बारे में थोड़ा-थोड़ा डिटेल इस वजह से बता रही हूँ कि यदि आपकी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको ये चीजें याद रहे और आप क्वेश्चन गलत ना करके आए। प्रगतिशील शिक्षा जो है वो आधुनिक शिक्षा प्रणाली पर आधारित है। किस पर आधारित है? आधुनिक शिक्षा प्रणाली पर आपकी आधारित है प्रगतिशील शिक्षा। और जॉन डीवी को प्रगतिशील शिक्षा पद्धति के पिता के रूप में माना जाता है। बिल्कुल आपको ये ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है जॉन डीवी प्रगतिशील शिक्षा के लिए। प्रगतिशील जो शिक्षा है इस प्रणाली को विकसित करने वाले व्यक्ति थे अमेरिका के मनोवैज्ञानिक जॉन डीवी। किसने की थी? जॉन डीवी ने विकसित की थी। इस प्रणाली के अंतर्गत शिक्षा का एकमात्र उद्देश्य बालकों का समग्र विकास करना है। प्रगतिशील शिक्षा का क्या उद्देश्य है कि बालकों का होलिस्टिक डेवलपमेंट हो, समग्र विकास हो, सर्वांगीण विकास हो, ये उद्देश्य होता है प्रगतिशील शिक्षा का। इस प्रणाली में व्यक्तिगत विभिन्नता को भी ध्यान में रखा जाता है ताकि विकास के दौर में कोई भी बालक पीछे ना रह जाए। इस प्रणाली के अंतर्गत विभिन्न विधियों का प्रयोग किया जाता है, जैसे परियोजना विधि, समस्या समाधान विधि और क्रियाकलाप विधि। ठीक है, प्रगतिशील शिक्षा यानी कि प्रोग्रेसिव एजुकेशन, ये मॉडल किसने दिया था? अमेरिका के एक मनोवैज्ञानिक थे जॉन डीवी, उन्होंने इसको दिया था।
इसका उद्देश्य है बालकों का सर्वांगीण विकास करना। इसमें व्यक्तिगत जो भिन्नता होती है बच्चों में, उस पर ध्यान रखा जाता है ताकि विकास की दौड़ में कोई पीछे ना रह जाए। और बहुत सारी प्रणालियां हैं जिनका, विधियां हैं जिनका प्रयोग किया जाता है प्रगतिशील शिक्षा में। कौन-कौन सी है? जैसे परियोजना विधि, जिसे हम प्रोजेक्ट मेथड कहते हैं, जो किलपैट्रिक ने दिया था, समस्या समाधान विधि, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड और क्रियाकलाप विधि। तो ये सारी विधियां इसमें प्रयोग की जाती है। क्वेश्चन आपका जीन पियाजे से तो आपका कोई भी ऐसी अभी तक शिफ्ट नहीं गई जिसमें जीन पियाजे से आपका क्वेश्चन नहीं पूछा गया। जीन पियाजे पर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप एक बार उसको देख लीजिए, आप जीन पियाजे से क्वेश्चन छोड़कर नहीं आएंगे। वाइगोत्स्की से भी आपका जो क्वेश्चन है वो पूछा जा रहा है, वाइगोत्स्की को भी आपको ध्यान में रखना है। इसका जो जेडपीडी था, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, उससे आपके क्वेश्चन बन रहे हैं। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था विकास कैसा है, विकास के बारे में पूछा गया था। तो विकास गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों होता है, इससे कुछ क्वेश्चन आपका पूछा गया था। इसके बाद पर्यावरण की जो थीम है, थीम से जो आपके क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो लगातार आपके क्वेश्चन आ रहे हैं थीम से। और मैं आपको हर बार जब भी जोन सी भी शिफ्ट का मैं आपको एनालिसिस देती हूँ उसमें थीम का क्वेश्चन अगर आता है तो मैं आपको हर बार थीम को रिवाइज करा रही हूँ, फिर भी आप क्वेश्चन गलत करके आ रहे हैं। थीम से आप, आप छह ही तो थीम है, ये छह चीजें भी आप याद नहीं रख सकते, केवल छह थीम आपको ध्यान में रखनी है। 27 दिसंबर की शिफ्ट में भी थीम से क्वेश्चन पूछा गया था, 24 दिसंबर की शिफ्ट में भी थीम से क्वेश्चन आया था। तो आप थीम को ये ध्यान रखनी है, कौन कौन सी है? परिवार और मित्र, भोजन, आश्रय, पानी, यात्रा, चीजें हम जो बनाते हैं और करते हैं। Family and friends, food, shelter, water, travel, things we make and do. ये है आपकी छह थीम्स और इन थीम्स को आपको ध्यान रखना है बिल्कुल। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन पूछा गया था गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से। गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से भी आपके क्वेश्चन आ रहे हैं, इस पर मैं आपको जल्दी एक अलग से वीडियो दे दूंगी। इसके बाद क्वेश्चन एनईपी से भी आपका क्वेश्चन कोई ऐसी शिफ्ट नहीं गई जिसमें एनईपी 2020 से आपका क्वेश्चन नहीं आया, इसको भी आपको देखकर जाना है। स्लोथ से भी आपका क्वेश्चन पूछा गया है, स्लोथ भी मैं आपको बहुत बार करा चुकी हूँ कि ये भालू जैसा दिखता है, पेड़ पर रहता है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से कि ये किससे संबंधित है।
अब थोड़ा सा इसके बारे में देखते हैं। मॉन्ट्रियल जो प्रोटोकॉल है ये ओजोन परत को क्षीण करने वाले पदार्थों के बारे में अंतरराष्ट्रीय संधि है। ओजोन परत के संरक्षण के लिए वियना सम्मेलन में पारित प्रोटोकॉल, वियना सम्मेलन हुआ था ओजोन जो परत है हमारी, ओजोन लेयर है, उसको लेकर उसमें एक प्रोटोकॉल पारित हुआ था जिसे बोला जाता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। ठीक है, जो ओजोन परत को संरक्षित करने के लिए चरणबद्ध तरीकों से उन पदार्थों का उत्सर्जन रोकने के लिए बनाई गई जिन्हें ओजोन परत को क्षीण करने के लिए उत्तरदायी माना जाता है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो संबंधित है आपके ओजोन परत के संरक्षण से। ठीक है, इस संधि को जो ये मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था, इस संधि को हस्ताक्षर के लिए 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को खोला गया था, लेकिन ये 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी में प्रभावी हुई। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये पूछा गए थे आपके क्वेश्चन, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? एनईपी 2020 से आया था, गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत से प्रश्न पूछा गया था। अब ये जो क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, इन आप इन क्वेश्चंस को सभी को आपको देखकर जाना है। कुछ कुछ की मैंने क्वेश्चन की आपको डिटेल बता दी है, कुछ की मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी। ठीक है, अगर आपको सीटेट के लिए नोट्स चाहिए, सीटेट या फिर आप यूपी टेट के लिए आपको नोट्स चाहिए, तो वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री में उपलब्ध है। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और हमें इसी तरीके से आप सपोर्ट करते रहिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।